आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं, अगर नहीं हमको 24 घंटा के अंदर में न्याय नहीं मिलेगा तो आत्महत्या करेंगे हम। क्या करें, भूख मर रहे हैं, रोजगार नहीं है, कैसे मेरा जीवन रोटी चलेगा? कोई लाभ नहीं दिए डीएम साहब। बार बार डीएम साहब के जनता दरबार में भी मिल रहे, अब जाते मिलने के लिए तो भगा दिया जाता है, कोई नहीं घुसने देता है कि चलो चलो साहब नहीं मिलेंगे।
समाहरणालय के सामने बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के प्रतिमा स्थल पर अनुकंपा के आधार पर बहाली न करने के लिए आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं। सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
हम कोतवाली चौक बौआरा बारी तलु वार्ड नंबर आठ में मेरा घर है।
पहले
मेरा नाम चंदन कुमार हुआ। पिताजी स्वर्गीय कपिल देव रामबारी राजकीय कन्या मध्य विद्यालय में तांगा चालक के पद पर कार्यरत थे। उनका सेवा काल में मृत्यु होने के बाद मेरा किसी तरह का लाभ नहीं मिला। कोर्ट का भी डिसीजन है, इसके बावजूद में लाभ नहीं हमको मिला। पहले दादाजी काम किए, इसके बाद पिताजी को भी हुआ, इसके बावजूद में हमको अब आज तक किसी प्रकार का लाभ नहीं मिला हमको। मैं, मैं राजकीय कन्या मध्य विद्यालय मिडिल गर्ल स्कूल में थे, महिला सबको ले जाते थे और तांगा पर और लाते थे, इसके बावजूद में किसी प्रकार का लाभ हमको नहीं मिला। डीओ के नसीम अहमद जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला पदाधिकारी और तकर बाद से एसडी अनुमंडल पदाधिकारी सब जगह दिए हुए हैं।
क्या कर रहे हैं पदाधिकारी?
पदाधिकारी तो कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है मेरा बात।
आपके आपका साक्ष्य जो है सो कमज़ोर होगा इसलिए नहीं सुन रहा है।
मिले हैं लेकिन हमसे कोई मिलने नहीं देता है, सब दखल के बेगला दिया जाता है। डीएमओ साहब यहाँ डांट कर भगा दिया जाता है।
आपके पिताजी नौकरी में रहते हुए मरे हैं।
जी जी, सेवा काल में 2016 में मर गए।
आपके माँ को जो है पेंशन मिलती है।
पेंशन भी नहीं मिल रही है, पेंशनों भी मेरा माँ को नहीं मिला। हम लोग भूख मर रहे, बेरोजगार है कि जीवन यापन का किसी प्रकार का साधन नहीं है। बार बार डीएम साहब को, मुख्यमंत्री को आवेदन दे चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद में कोई न्याय नहीं हमको मिल रहा है। इसी का कोर्ट का शरण लिए हुए हैं, इसके बावजूद में डीएम साहब चिट्ठी बना के डीओ के भेजे, डीओ साहब हमको टाला रहे हैं तैयार से, कोई काम करने के लिए नहीं तैयार है।
कोर्ट का शरण लेना चाहिए ना।
जिला शिक्षा पदाधिकारी नसीम मोहम्मद मधुबनी।
वो लोग आपसे मिलने के लिए आए हैं।
कोई पदाधिकारी तीनों में से कोई नहीं है, नहीं डीएम साहब, नहीं अनुमंडल पदाधिकारी, नहीं नसीम मोहम्मद जिला शिक्षा पदाधिकारी। मधु
जिला शिक्षा विभाग स्थापना मधुबनी के द्वारा अनुकंपा के आधार पर चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी के पद पर नियुक्ति नहीं करने के कारण आत्महत्या करने के संबंध में सूचनार्थ। आप तो सीधा सीधा लिख रहे हैं कि आत्महत्या करेंगे।
आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं, अगर नहीं हमको 24 घंटा के अंदर में न्याय नहीं मिलेगा तो आत्महत्या करेंगे हम।
भाई बहुत बड़का आप एक आंदोलन खड़ा कर दिए हैं।
क्या करें, भूख मर रहे हैं, रोजगार नहीं है, कैसे मेरा जीवन रोटी चलेगा? कोई लाभ नहीं दिए डीएम साहब। बार बार डीएम साहब के जनता दरबार में भी मिल रहे, अब जाते मिलने के लिए तो भगा दिया जाता है, कोई नहीं घुसने देता है कि चलो चलो साहब नहीं मिलेंगे। उनका पीओ वो कोई नहीं सुन रहा है।
डीएम साहब के कार्यालय में आप जाते हैं तो आपको भगा दिया जाता है।
जी जी जी, उनका पीओ वो कोई नहीं सुन रहा। परसों भी कान पकड़ कर रह गए, लेकिन डीएम साहब से भेंट करने के नहीं हमको मौका मिला। बोला साहब आज नहीं मिलेंगे।
चंदन रामबारी जी बता रहे हैं कि यदि हमें अनुकंपा के आधार पर नौकरी नहीं मिलती है या इनका जो मांग है वो नहीं मिलती है, पदाधिकारी हमारे बातों को नहीं सुनते हैं, तो हम यहाँ आमरण अनशन पर बैठे हैं और आमरण अनशन के साथ ही आत्महत्या करेंगे, ऐसा आवेदन में भी हम आपको दिखाए हैं। तो भाई अंतिम आप कार्रवाई आत्महत्या करने के लिए तुल गए हैं।
हाँ हमको लाभ नहीं मिलेगा तो हम आत्महत्या करेंगे, हमको लाभ चाहिए।
परिवार में कितने सदस्य हैं?
अब दो दो गो बहन है, तीन गो भाई है हम। दो गो बहन सबके शादी ब्याह कैसे करेंगे हम? किसी प्रकार का लाभ नहीं दिया गया हमको, नहीं स्कूल से मिला, नहीं शिक्षा विभाग से मिला।
तो ये है चंदन रामबारी जी और यहाँ समाहरणालय के सामने बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के प्रतिमा स्थल पर आमरण अनशन पर बैठे हैं और बता रहे हैं कि हमें न्याय नहीं मिलता है तो हम आत्महत्या करेंगे, ऐसा आवेदन में लिखे हैं।